Welcome again my friends and dear student, myself Mahendra Devanda. आज हम पढ़ेंगे सेल साइकिल के बारे में, जिसको हिंदी में कोशिका चक्र कहते हैं, जिसमें पर्टिकुलर हम बात करेंगे Meiosis division के बारे में, यानी जो अर्धसूत्री विभाजन है उसके बारे में हम बात करेंगे। इससे पूर्व वीडियो में हम जो समसूत्री विभाजन है उसके बारे में, माइटोसिस जो डिवीजन है उसके बारे में बात कर चुके हैं। इस वीडियो में अर्धसूत्री विभाजन की जितनी भी प्रक्रिया है उनको समझने का प्रयास करेंगे। विभाजन की अवस्था में दो अवस्थाएं होती है, एक होती है इंटरफेज अवस्था और दूसरी होती है सेल की डिवीजन की अवस्था। इंटरफेज की जो अवस्था होती है उसको हमने तीन भागों में बांटा है, G one phase, S phase and G two phase. इसके अलावा जो सेल डिवीजन है उसको हमने भी मुख्य रूप से दो पार्ट्स में डिवाइड किया। एक है कैरियोकाइनेसिस, कैरियोकाइनेसिस जिसमें न्यूक्लियस का डिवीजन होता है, और उसका दूसरा जो भाग होता है वो होता है साइटोकाइनेसिस। कैरियोकाइनेसिस की कुछ अवस्था होती है जिसमें prophase, metaphase, anaphase and telophase अवस्थाएं होती हैं। हम इस वीडियो में जो बात करेंगे इन्हीं विभाजन की अवस्थाओं में जो मियोसिस से संदर्भ मानते हुए हम इसको समझने का प्रयास करते हैं। यहाँ पर ह्यूमंस में जो 23 क्रोमोसोम्स पेयर में पाए जाते हैं उनको दिखाया गया है। यहाँ पर जो क्रोमोसोम फर्स्ट है वो डिप्लॉयड है, यानी ये टू एन फॉर्म में पाया जाता है, और ये दोनों क्रोमोसोम हैं ये एक दूसरे के होमोलोगस हैं, ये हमें समझना है। अब हम समझते हैं सबसे पहले Meiosis division के बारे में कि Meiosis division अर्धसूत्री विभाजन होता क्या है। सबसे पहले हम वर्ड को समझते हैं। Meiosis word given by Farmer and Murray द्वारा दिया गया था। मियोसिस क्या होता है, अर्धसूत्री विभाजन क्या होता है? ए सेल डिवीजन, एक कोशिका विभाजन की अवस्था, in which reduce the chromosome number by half result in the production of haploid daughter cells, जिसमें क्रोमोसोम के जो संख्या होती है वो कम हो जाती है, इनमें जो मुख्य कोशिका होती है उससे आधे गुणसूत्र ही रह जाते हैं, यानी इसमें हैप्लॉइड डॉटर सेल्स का निर्माण होता है। एग्जाम्पल के रूप में जैसे मान लीजिए एक कोशिका है, इसमें क्रोमोसोम टू एन है, जब इसमें Meiosis division होगा तो उसमें डिवीजन के फलस्वरूप चार कोशिकाओं का निर्माण होगा और ये चार कोशिकाएं एन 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 का मतलब यहाँ पर हो गया हैप्लॉइड से, यानी ये इनमें क्रोमोसोम का नंबर आधा ही होगा। जो मेन जो हमारी सेल है उसकी तुलना में इसका क्रोमोसोम का नंबर हैप्लॉइड होगा।
By division of meiosis one cell form four cells. एक सेल डिवीजन के उपरांत चार कोशिकाओं का निर्माण करती है and they are genetically different, और वो आनुवांशिक रूप से अलग-अलग प्रकार की होती है। Production of gametes that have haploid set of chromosome form from specialised diploid cells. इसका जो मियोसिस जो डिवीजन होता है वो गैमीट्स में होता है, या हम कहें कि जो जर्म सेल्स होती है, जो रिप्रोडक्टिव सेल्स होती है, उनमें ये विभाजन की प्रक्रिया होती है। और इस विभाजन की प्रक्रिया में डिप्लॉइड सेल्स हैप्लॉइड सेल्स का निर्माण करती है और ये हैप्लॉइड सेल्स गैमीट होते हैं। The production of gamete is called gametogenesis. Gametes का निर्माण करना या गैमीट्स का निर्माण होना गैमेटोजेनेसिस कहलाता है, जिसमें ऊजेनेसिस एंड स्पर्मेटोजेनेसिस प्रक्रिया शामिल है। ऊजेनेसिस में ओवम का निर्माण होता है एंड स्पर्मेटोजेनेसिस में स्पर्म का निर्माण होता है, और ये बनने वाली जो कोशिका होगी वो हैप्लॉइड होगी। अब इसके बारे में बाद में हम बात करते हैं मियोसिस डिवीजन में कौन-कौन सी अवस्थाएं होती हैं उनके बारे में। कोशिका विभाजन की ये अवस्था तो होती है कि कोशिका विभाजन के समय इसमें पूर्व जो तैयारी होती है, जिसमें ग्रोथ फेज जिसको कह रहे हैं, इंटरफेज जिसको कह रहे हैं, जी वन फेज होती है, एस फेज होती है एंड जी टू फेज तो होती है। इसके अलावा जो डिवीजन की जो फेज होती है वो मियोसिस में टू फेजेस होती है, जिसमें हम नाम देते हैं इसको meiosis first and meiosis second. यानी जो अर्धसूत्री विभाजन होता है वो उसके दो अवस्थाएं होती हैं। एक होता है मियोसिस फर्स्ट, अर्धसूत्री विभाजन पहली अवस्था, और अर्धसूत्री विभाजन द्वितीय अवस्था। मियोसिस फर्स्ट, मियोसिस फर्स्ट क्या है, इसको कहते हैं रिडक्शन डिवीजन। इसको रिडक्शन डिवीजन कहा गया है या अनइक्वल डिवीजन्स, क्योंकि इसमें क्रोमोसोम के नंबर आधे हो जाते हैं, जैसा कि हमें डायग्राम में देखने को मिल रहा है। जैसे यहाँ पर एक कोशिका होती है, वो उसके पास में क्रोमोसोम के नंबर हैं टू एन। टू एन का आशय है एक क्रोमोसोम ये है और दूसरा क्रोमोसोम ये है। पेरेंटल सेल में टू एन क्रोमोसोम पाए जा रहे हैं। टू एन का आशय है, जैसे कि मान लीजिए कि जो पह-, ये क्रोमोसोम है, ये पहला नंबर का क्रोमोसोम है, यानी इसमें डीएनए का सिंथेसिस डबल हो चुके हैं डीएनए, और ये एक क्रोमोसोम और ये एक पहले वाले क्रोमोसोम का ही होमोलोगस जो क्रोमोसोम है वो है। इसके अलावा हम ये कहें कि ये क्रोमोसोम संख्या नंबर दो है और इसके ये दोनों जो क्रोमोसोम है एक दूसरे के होमोलोगस होते हैं। अब जब, जब ये डिवाइड करती है ये कोशिका मियोसिस फर्स्ट में, जिसको हम रिडक्शन डिवीजन कहते हैं, तो जो सेल्स बनती है उसमें क्रोमोसोम के नंबर आधे ही रह जाते हैं, यानी जो एक, एक के पास ये वाला क्रोमोसोम जाता है और दूसरे के पास जो क्रोमोसोम जाएगा वो ये वाला क्रोमोसोम इसमें चला जाएगा। यानी जो क्रोमोसोम यहाँ पर ये टू एन बन रहे थे ये आधे आधे बढ़ जाते हैं, ये होमोलोगस इनमें डिवीजन संपन्न होता है, इसलिए इसको रिडक्शन डिवीजन या अनइक्वल डिवीजन कहते हैं, जिसमें क्रोमोसोम की संख्या आधी हो जाती है। अब इसके बाद में जो मियोसिस सेकंड है, अर्धसूत्री विभाजन जो सेकंड है, उसको कहते हैं इक्वेशनल डिवीजन, यानी इसको समसूत्री विभाजन के समान माना जाता है, क्योंकि जो माइटोसिस है, जो समसूत्री विभाजन है, उसमें हम पढ़ते हैं कि अगर कोशिका टू एन अवस्था में विभाजन करती है, समसूत्री विभाजन करती है, तो बनने वाली दो पुत्री कोशिका भी टू एन और टू एन अवस्थाओं में ही रहती है। यानी इनमें जो क्रोमोसोम का जो नंबर रहेगा वो पेरेंटल सेल के समान ही रहेगा। लेकिन अब मियोसिस सेकंड फर्स्ट में तो क्या हुआ, गुणसूत्रों के जो जोड़े थे वो आधे हो चुके हैं, लेकिन मियोसिस सेकंड में जो एन सेल बन चुकी है वो अब जब डिवीजन करेगी वो भी एन नंबर के क्रोमोसोम ही रखेगी, यानी इनके पास क्रोमोसोम के नंबर आधे नहीं होकर पेरेंटल सेल के समान ही होंगे। इसमें क्रोमोसोम के जो ये जो हमने अज्यूम किया था कि ये है मान लीजिए कि क्रोमोसोम नंबर वन, लेकिन ये है क्रोमोसोम नंबर टू, लेकिन यहाँ पर क्रोमोसोम का सेंट्रोमियर एक ही है, तो ये क्रोमोसोम इसके पास डीएनए जरूर डबल है, लेकिन क्रोमोसोम का नंबर इसमें एक ही है, क्रोमोसोम एक संख्या में एक ही पाया जाता है। अब यहाँ पर जो मियोसिस सेकंड में क्या होगा, जो ये क्रोमेटिड है, जो ये क्रोमेटिड है ये बीच में से सेपरेट होंगे और उसके बाद में एन प्रकार की सेल का निर्माण करेंगे। No change in the number of the chromosome, chromosome के नंबर में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं होगा। DNA replication done only one cycle, जो डीएनए का जो रेप्लिकेशन होगा यानी डीएनए का प्रतिकृतिकरण होगा वो सिर्फ एस अवस्था में ही कंप्लीट हो जाएगा। Meiosis first initiate after S phase, S phase के बाद में मियोसिस फर्स्ट स्टार्ट होता है, जिसमें हम जान चुके हैं जी वन अवस्था के बाद में एस अवस्था आती है और जी टू अवस्था आती है, और उसके बाद में मियोसिस फर्स्ट अवस्था आएगी। और मियोसिस फर्स्ट अवस्था काफ़ी लंबी प्रोसेस है, काफ़ी कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, जिसको हम जानेंगे। Meiosis involve pairing of homologous chromosome and recombination between them. इसमें माइटोसिस से अलग क्या होता है कि होमोलोगस क्रोमोसोम पेयर करते हैं, आपस में जोड़े बनाते हैं और उनके बीच में रिकॉम्बिनेशन की प्रक्रिया, पुनर्योजन की प्रक्रिया होती है।
Four haploid cells are form at the end of meiosis second. Meiosis second जैसे ही कंप्लीट होता है तो चार पुत्री जो कोशिकाएं का निर्माण होता है वो हैप्लॉइड होती है, अगुणित कोशिकाएं होती है। अब सबसे पहले हम क्रोमोसोम को समझते हैं कि क्रोमोसोम किस प्रकार के होते हैं। जैसे कि ये वन क्रोमोसोम है। कैसे क्रोमोसोम वन है? इसमें सेंट्रोमियर एक ही होता है। इसमें जो क्रोमेटिड है, जो ये क्रोमेटिड वाला जो भाग है वो सिर्फ इसमें एक है। टीलोमर इसके एंड पार्ट को कहते हैं। लेकिन जब डीएनए का रेप्लिकेशन होता है, यानी एस फेज कंप्लीट होने के बाद में जब डीएनए, इसमें जो डबल स्टैंडर्ड जो डीएनए पाया जा रहा है, इस तरह से इसमें पाया जाता है, वो अब रेप्लिकेट होगा तो क्या होगा, एक और डीएनए स्ट्रैंड का निर्माण हो जाएगा, जिसको यहाँ सेकंड में दिखाया गया है। इसमें भी सेंट्रोमियर एक ही रहेगा, लेकिन इसमें जो क्रोमेटिड होंगे वो दो सिस्टर क्रोमेटिड का फॉर्मेशन हो जाता है, लेकिन ये क्रोमोसोम एक ही कहलाएगा, वन नंबर एक ही क्रोमोसोम कहलाएगा। ये आपस में जो यहाँ सेंट्रोमियर से जुड़े हुए हैं, इसके पास में ही काइनेटोकोर्स स्ट्रक्चर पाई जाती है और यहाँ से स्पिंडल माइक्रोट्यूब्यूल्स जुड़ी हुई रहती है। अब हम समझते हैं मियोसिस डिवीजन की जो दो अवस्थाएं हैं, दो फेजेस हैं, जिसमें पहली अवस्था है मियोसिस फर्स्ट एंड दूसरी जो अवस्था है मियोसिस सेकंड। मियोसिस जो फर्स्ट है उसको हमने डिवाइड किया है चार अवस्थाओं में, prophase first, metaphase first, anaphase first and telophase first. ये है मियोसिस फर्स्ट की अवस्थाएं। मियोसिस सेकंड की इसी तरह से नाम दिया गया है prophase second, metaphase second, anaphase second and telophase second. एक एक अवस्थाओं को हम जानेंगे। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं आउटलाइनिंग में कि ये क्रोमोसोम किस प्रकार से हमें देखने को मिलेंगे। जैसे कि प्रोफेज फर्स्ट में क्रोमोसोम हमें इस तरह से पेयरिंग, आपस में पेयरिंग करते हुए दिखाई देंगे, यानी ये दो जो क्रोमोसोम हैं आपस में पेयरिंग कर रहे हैं, जोड़े बना रहे हैं। उसके बाद में मेटाफेज फर्स्ट में क्या होगा, ये मेटाफेज प्लेट पर इकट्ठे हो जाएंगे क्रोमोसोम्स। जो होमोलोगस क्रोमोसोम है वो पेयरिंग करना स्टार्ट कर देंगे। जैसे कि इस डायग्राम में जो ये वाला क्रोमोसोम है वो दूसरे वाले क्रोमोसोम के होमोलोगस है, इस ये क्रोमोसोम इस क्रोमोसोम के होमोलोगस होता है, और ये वाला जो क्रोमोसोम है वो इस वाले क्रोमोसोम के होमोलोगस होता है। मींस जब एनाफेज एंड टीलोफेज जब कंप्लीट होगा तो इस तरह से इसका सेपरेशन होता है।
जिसमें क्या होता है, ऊपर वाले जो क्रोमोसोम है, ये क्रोमोसोम है, ये एक सेल का फॉर्मेशन कर रहे हैं और दूसरे वाले दूसरी सेल का फॉर्मेशन करते हैं। लेकिन जब मियोसिस सेकंड होता है तो क्या होता है, इसी अवस्था को हम आगे देखेंगे, देखते हैं। अब ये जैसे प्रोफेज सेकंड शुरू होता है तो क्या होगा, अब इनके बीच में डिवीजन होगा, इस तरह से इनमें क्रोमेटिड का सेपरेशन होगा। सबसे पहले ये मेटाफेज प्लेट पर इकट्ठे हो जाएंगे, अब इसमें सेपरेशन शुरू होना स्टार्ट हो जाएगा, जिससे ये दूर दूर मेटाफेज प्लेट से अपोजिट डायरेक्शन में चले जाते हैं और इनके बीच में यहाँ से सेपरेशन हो जाता है और ये इस तरह से हैप्लॉइड क्रोमोसोम का फॉर्मेशन करते हैं। इस प्रक्रिया को हम समझते हैं पूरे डिटेल से। सबसे पहले मियोसिस डिवीजन में, मियोसिस फर्स्ट में जिसमें हम बात कर रहे हैं सबसे पहले प्रोफेज के बारे में, उसके बाद में बात करेंगे मेटाफेज के बारे में, देन एनाफेज एंड लास्ट में टीलोफेज के बारे में। लेकिन ये मियोसिस फर्स्ट की अवस्थाएं हैं, सो इनको नाम दिया गया है मियोसिस फर्स्ट में prophase first, metaphase first, anaphase first and telophase first. इसमें सबसे लंबी और कॉम्प्लेक्स जटिल जो अवस्था है वो प्रोफेज फर्स्ट है, प्रोफेज फर्स्ट है। और इस प्रोफेज फर्स्ट को हमने पांच अलग-अलग अवस्थाओं में डिवाइड किया है, जिसमें लेप्टोटीन, दूसरी अवस्था है जाइगोटीन, पैकाइटीन, डिप्लोटीन एंड डाइकाइनेसिस। इन एक एक अवस्थाओं को हम पढ़ेंगे। सबसे पहले मियोसिस फर्स्ट में प्रोफेज फर्स्ट को जानते हैं कि प्रोफेज फर्स्ट में क्या होता है। Meiosis division happen in diploid cells. ये हमें समझ में आ गया कि मियोसिस की जो प्रक्रिया है वो एक डिप्लॉइड सेल्स में होगी, यानी ऐसी कोशिका जिसमें टू एन क्रोमोसोम पाए जाते हैं। In meiosis first separation of homologous chromosome, ये बात आप अच्छे से ध्यान रखेंगे कि जो मियोसिस फर्स्ट होता है उसमें होमोलोगस क्रोमोसोम का सेपरेशन होता है, न कि क्रोमोसोम डिवाइड करते हैं। यानी क्रोमोसोम जो सेपरेशन होता है वो इस तरह से सेपरेशन होता है, जैसे ये एक नंबर का जो क्रोमोसोम है, ये एक, ये और ये एक नंबर के जैसे क्रोमोसोम है, ये एक नंबर और ये भी एक नंबर का क्रोमोसोम है, ये एक दूसरे के होमोलोगस क्रोमोसोम है। ये जब पहले मियोसिस फर्स्ट में डिवाइड करेंगे तो इस तरह डिवाइड करेंगे, यानी ये एक सेल में जाएगा और ये दूसरी सेल में जाएगा, इसलिए इसको नाम दिया गया है यहाँ पर separation of homologous chromosome. Meiosis first में कंप्लीट होगा। प्रोफेज फर्स्ट में क्या होता है, Meiotic division is typically longer. ये क्या होता है, काफ़ी लंबी अवस्था होती है और कॉम्प्लेक्स, काफ़ी जटिल अवस्था होती है। कौन सी? प्रोफेज फर्स्ट। प्रोफेज मियोसिस, जो मियोसिस फर्स्ट की जो अवस्थाओं में सबसे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स जो अवस्था होती है, या हम कहें पूरी अर्धसूत्री विभाजन में सबसे जटिल अवस्था और सबसे लंबी अवस्था जो होती है वो प्रोफेज फर्स्ट होती है सभी अवस्थाओं की तुलना में। It divide into five phases. इसको पांच अवस्थाओं में डिवाइड किया गया है, क्रोमोसोम किस प्रकार से इसमें बिहेव कर रहा है उसके आधार पर। जैसे कि इसको जो डिवाइड किया गया है लेप्टोटीन में, दूसरा है जाइगोटीन, तीसरा है पैकाइटीन, चौथा है डिप्लोटीन एंड फिफ्थ पे है डाइकाइनेसिस। सबसे पहले आप डायग्राम में देख रहे होंगे लेप्टोटीन में जो गुणसूत्र जो रहते हैं, क्रोमोसोम जो होते हैं, वो एक जाल के समान हमें दिखाई दे रहे हैं। उसके बाद में ये जालनुमा जो संरचना होती है वो एक दूसरे के पास में आना शुरू हो जाते हैं। उसके बाद में पैकाइटीन में ये एक कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन करते हैं, फिर इसके बाद में ये कियाज्मेटा का फॉर्मेशन करते हैं और ये कंडेंस फॉर्म में भी होते रहते हैं। इस पूरी प्रक्रिया को हम समझते हैं। सबसे पहले प्रोफेज फर्स्ट में लेप्टोटीन को देखते हैं। लेप्टोटीन में क्या होता है, बहुत सरल तरीके से देखते हैं हम। ये एक कोशिका है, ये एक सेल है जिसका ये साइटोप्लाज्म है और ये जो अंदर का जो भाग है वो है न्यूक्लियस, यानी ये केंद्रक है। लेप्टोटीन में क्या होता है, chromatin converts into chromosomes. Chromatin जो कि एक पतले धागेनुमा संरचना होते हैं वो अब क्रोमोसोम में बदलते हैं, यानी कंडेंसेशन की जो प्रक्रिया है वो चालू होना शुरू हो जाती है। कंडेंसेशन की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। क्रोमोसोम ग्रेजुअली बिकम विजिबल, और धीरे धीरे ये हमें विजिबल होना शुरू हो जाते हैं क्रोमोसोम के, जब हम देखते हैं तब। The compaction of chromosome continue throughout leptotene, और इस पूरी प्रक्रिया में ये प्रक्रिया चालू रहती है। अब हम देखते हैं दूसरी जो अवस्था है इसकी, उसके बारे में, जो कि है जाइगोटीन, जो कि प्रोफेज फर्स्ट के बारे में ही बात कर रहे हैं। जाइगोटीन, जाइगोटीन नाम से ही पता चल रहा है, इसमें आपस में मिलान होना शुरू हो जाता है, जिसमें homologous chromosomes start pairing together, यानी होमोलोगस जो क्रोमोसोम होंगे वो एक दूसरे के पास में आना शुरू हो जाते हैं।
यानी वो पेयरिंग करने लग जाते हैं या सिनेप्स का फॉर्मेशन करना शुरू कर देते हैं। और ये जो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बनाते हैं पेयरिंग वाली, उसको कहते हैं सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स का नाम देते हैं। A pair of synapse homologous chromosome is called bivalent और टेट्राड। बाइवेलेंट इसमें जैसे क्रोमोसोम इस तरह अरेंज हो रहे हैं तो इसको टेट्राड नाम देते हैं क्योंकि इसमें चार क्रोमेटिड दिखाई देते हैं। एक chromatid, second, third and fourth, ये क्रोमेटिड के आधार पर, टेट्राड क्रोमेटिड के आधार पर और बाइवेलेंट। नेक्स्ट प्रोफेज फर्स्ट की पैकाइटिन अवस्था। पैकाइटिन में क्या होता है, बाइवेलेंट जो क्रोमोसोम है clearly seen as a tetrad के रूप में हमें दिखाई देने लग जाते हैं। Characterized by appearance of recombination nodules, इसमें रिकॉम्बिनेशन की प्रक्रिया नोड्यूल्स हमें दिखाई देते हैं। Site of crossing over between non sister chromatids of homologous chromosomes. Homologous जो क्रोमोसोम होते हैं उनके बीच में यहाँ पर आप ध्यान रखेंगे किसी प्रकार की जो रिकॉम्बिनेशन की जो प्रक्रिया है वो प्रक्रिया होना शुरू हो जाती है, जिसमें क्रोमोसोम पेयरिंग करना शुरू करेंगे। ये होमोलोगस क्रोमोसोम है, ये क्रोमोसोम नंबर वन है और ये दूसरे वाले क्रोमोसोम से पेयरिंग करना शुरू करते हैं। और क्रॉसिंग ओवर की प्रक्रिया होती क्या है, exchange of genetic material between two homologous chromosomes. दो होमोलोगस क्रोमोसोम के बीच में जो जेनेटिकली मटेरियल का जो ट्रांसफर होता है, इनके बीच में जो एक्सचेंज होता है उसको हम क्रॉसिंग ओवर कहते हैं, जो कि एक एंजाइम के द्वारा की जाने वाली प्रक्रिया है और वो एंजाइम है रिकॉम्बिनेज, जो कि एक अकेला एंजाइम नहीं होकर इसमें कॉम्प्लेक्सेस पाए जाते हैं। अब है थर्ड फेज डिप्लोटीन। अब डिप्लोटीन क्या है, start with dissolution of synaptonemal complex. अब जो पेयरिंग हो रही है उसका वो अब खत्म हो रही होती है, यानी जो क्रोमोसोम होते हैं वो दूर होते रहते हैं इस प्रक्रिया में। Homologous chromosome of bivalent to separate from each other, और एक दूसरे से ये अलग होना शुरू हो जाते हैं, लेकिन सभी जगह से ये अलग नहीं हो पाते हैं। कुछ जगह होती है जहाँ पर ये सेपरेट नहीं होते हैं, जो कि जहाँ पर पर्टिकुलर क्रॉसिंग ओवर की जो प्रक्रिया चालू रहती है वहाँ पर, और जो वो स्थान होता है वो एक्स के आकार का होने होता है और इस स्थान को कहते हैं कियाज्मेटा। जैसा कि आप डायग्राम में देख पा रहे होंगे, ये सेंट्रोमियर का भाग है। ये क्रोमोसोम्स जो हैं, ये एक क्रोमोसोम है ये एक क्रोमोसोम हो गया। इसी का जो होमोलोगस क्रोमोसोम है ये दूसरा होमोलोगस, इसका क्रोमो होमोलोगस, ये एक दूसरे के होमोलोगस है और यहाँ पर इनके बीच में यहाँ पर इनमें पेयरिंग हो रही है, यहाँ पर इनमें पेयरिंग हो रही है, यानी इनके बीच में जो पार्ट है जीन्स का वो एक्सचेंज होगा। इसके बाद में जो अवस्था है डाइकाइनेसिस, ये मियोसिस फर्स्ट की अंतिम अवस्था है। ये mark by terminalization of chiasmata, chiasmata लगभग लगभग खत्म होने वाले होते हैं। जैसे कि आप इस डायग्राम में देख पा रहे होंगे, ये पार्ट का एक्सचेंज हो चुका है, इस पार्ट का आदान प्रदान हो चुका है। In this stage chromosome are fully condense, chromosome पूरी तरह से कंडेंस हो जाते हैं। And meiotic spindle is assembled to prepare the homologous chromosome for separation. अब होमोलोगस क्रोमोसोम्स ये स्पिंडल फाइबर के साथ में अटैच हो जाते हैं और सेपरेशन के लिए तैयार हो जाते हैं। The end of diakinesis, nucleolus disappear. अब ये जो हमें केंद्रक जो दिखाई दे रहा है, केंद्र के अंदर वाला जो भाग है ये सेल का साइटोप्लाज्म भाग है, ध्यान रखेंगे आप लोग। ये है साइटोप्लाज्म और ये है न्यूक्लियस। और इस अवस्था में क्या होगा, डाइकाइनेसिस अवस्था में इसके अंदर जो न्यूक्लियोलस जो पाया जा रहा था वो डिसअपियर होना शुरू हो जाता है और इसके अलावा जो न्यूक्लियर एनवेलप है जो कि मेम्ब्रेन है वो भी अब डिसअपियर होना शुरू हो जाती है। Diakinesis represent transition of metaphase. ये जो अवस्था है डाइकाइनेसिस, ये मेटाफेज की ट्रांजिशन अवस्था के आसपास होती है, यानी ये दोनों के बीच में कोई खास डिफरेंस नहीं कर सकते हम। तो आप इन पांचों अवस्थाओं का नाम ध्यान रखेंगे, leptotene, zygotene, pachytene, diplotene and diakinesis. अब हम समझते हैं इनकी अवस्थाओं को, एक बार फिर से रिमाइंड कर लेते हैं। Leptotene, zygotene, pachytene, diplotene and diakinesis ये अवस्थाएं हैं। इसमें पहले ये फाइबर के रूप में था, पेयरिंग होना शुरू हो जाती है, फिर सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन होता है, देन काइज्मेटा का फॉर्मेशन होता है एंड डाइकाइनेसिस और मेटाफेज अब शुरू हो जाती है। मेटाफेज फर्स्ट की शुरुआत हो जाती है। मेटाफेज फर्स्ट में क्या होता है, क्रोमोसोम क्या होते हैं, मेटाफेज प्लेट पर जो होते हैं अरेंज हो जाते हैं homologous chromosomes. Bivalent chromosomes align on the equatorial और मेटाफेज प्लेट पर आ जाते हैं। Microtubules from the opposite pole of the spindle attach to the pair of homologous chromosome के साथ में स्पिंडल फाइबर्स अटैच हो जाती है, जो कि यहाँ पर आपको जो सेंट्रियोल जो दिखाई दे रहा है उससे अटैच हो जाते हैं। अब ये है होमोलोगस क्रोमोसोम, ये दूसरे होमोलोगस क्रोमोसोम। अब जो सेपरेशन होगा इस तरह से होगा, यहाँ पर इस तरह से होगा। अब बात करते हैं मेटाफेज के बाद में एनाफेज से फर्स्ट के बारे में। एनाफेज फर्स्ट में भी क्या होगा, अब ये दूर होना शुरू हो जाते हैं, जैसा कि माइटोसिस में होता है। जो होमोलोगस क्रोमोसोम है वो अब सेपरेट होना शुरू हो जाते हैं, लेकिन सिस्टर क्रोमेटिड अभी भी जुड़े हुए रहते हैं। सिस्टर क्रोमेटिड कौन से, जो कि एक ही सेंट्रोमियर से जो जुड़े हुए हैं वो अभी भी साथ साथ ही है। ये इनका सेपरेशन इस तरह से होता है ये, और दूसरा जो क्रोमोसोम होता है वो इस तरह से होता है, और ये इससे स्पिंडल फाइबर्स के द्वारा जुड़े हुए रहते हैं। इस तरह इनका सेपरेशन होता है। ये एक दूसरे के होमोलोगस है और ये एक दूसरे के होमोलोगस होते हैं। ये एक दूसरे से क्रोमेटिड एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं, जुड़े हुए रहते हैं। यहाँ से सेपरेशन ये नेक्स्ट जो मियोसिस सेकेंड फेज है उसमें होते हैं। अब हम बात करते हैं टीलोफेज फर्स्ट के बारे में, जिसमें पूरी तरह से सेपरेट हो जाते हैं। Nuclear membrane and nucleolus reappear होना शुरू हो जाते हैं। Cytokinesis is follow and this is called the dyad of cells. अब इसमें साइटोकाइनेसिस कोशिका विभाजन की प्रक्रिया भी शुरू हो जाती है। The stage between two mitotic division is called interkinesis. दो मियोटिक डिवीजन के बीच में, दो अर्धसूत्री विभाजन के बीच की जो अवस्था होती है उसको कहते हैं इंटरकाइनेसिस, और यह बहुत ही कम समय के लिए होती है। Interkinesis is follow by prophase second, और उसके बाद में जस्ट प्रोफेज सेकेंड चालू हो जाती है। यहाँ डायग्राम में भी हमें दिखाई दे रहा है कि जो न्यूक्लियस के अंतर्गत जो क्रोमोसोम है वापस ये क्रोमेटिन फाइबर्स के रूप में हमें दिखाई दे रहे हैं। कुछ एनिमल्स में मियोसिस कंप्लीट होने के, फर्स्ट कंप्लीट होने के बाद में ये सेल अरेस्ट भी हो सकती है और बाद में जब इनको स्टिमुलस मिलता है और उसके बाद में भी डिवाइड करती है। अब है इंटरकाइनेसिस या cytokinesis. Gap between meiosis first and second के बीच की ये अंतरावस्था है। इसमें लेकिन जो डीएनए का जो रेप्लिकेशन यहाँ पर नहीं होता है क्योंकि वो प्रोफेज फर्स्ट से पहले ही हो जाता है। मियोसिस सेकेंड में प्रोफेज फर्स्ट सेकेंड की बात करते हैं। Meiosis second is like mitosis. Meiosis second actually जो पूरी प्रोसेस है वो माइटोसिस के समान होती है।
डिवीजन ऑफ क्रोमोसोम और सेंट्रोमियर, इसमें सेंट्रोमियर या क्रोमोसोम का डिवीजन होता है या विभाजन होता है। Meiosis second is initiated immediately after cytokinesis के बाद में जस्ट शुरू हो जाती है। Meiosis second reassemble in normal mitosis, mitosis के समान होती है। Much simpler, simpler prophase than prophase first के तुलना में ये बहुत ही इजी होती है, बहुत ही सरल होती है। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअपियर हो जाती है by end of prophase second and chromosome become compact, और क्रोमोसोम कॉम्पैक्ट होना शुरू हो जाते हैं। अब प्रोफेज सेकंड के बाद में मेटाफेज में क्या होगा, वापस ये मेटाफेज प्लेट पर आ जाते हैं। देखो मेटाफेज फेज पर जो प्लेट है बीच में आ चुके हैं और इनसे माइक्रोट्यूब्यूल्स के साथ में ये जुड़े हुए रहते हैं। नेक्स्ट एनाफेज के में क्या होता है, अब ये अपोजिट पोल की तरफ जाने शुरू हो जाते हैं। It begin with the splitting of centromere of each chromosomes. Chromosomes move towards opposite pole of the cell. Opposite pole पर ये जा रहे हैं। सेंट्रोमियर क्या है? Structure that holding sister chromatid. Centromere कौन सा स्थान हो गया जहां से सिस्टर क्रोमेटिड आपस में जुड़े हुए रहते हैं। तो ये वाला जो भाग है यहाँ से ये जुड़े हुए रहते हैं। अब है टीलोफेज सेकंड में क्या होगा, अब इनका पूरी तरह से सेपरेशन हो चुका होता है। यानी जो आप इस डायग्राम को देखिए, ये जो क्रोमोसोम थे आपस में जुड़े हुए थे, ये सेपरेट हो चुके हैं और हैप्लॉइड सेल्स का निर्माण करते हैं। ये है हैप्लॉइड सेल्स का निर्माण कर रहे हैं। Meiosis end with the telophase second, two groups of chromosome once again enclose by, अब इनके बीच में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन आ जाती है, साइटोकाइनेसिस का जो होता है वो भी कंप्लीट हो जाता है और इस प्रकार चार अगुणित कोशिकाओं का निर्माण होता है। इस प्रक्रिया को ऑल ओवर समझने का प्रयास करते हैं। यहाँ पर हमें एक पेरेंटल सेल दिखाई दे रही है, इसमें दो टाइप के क्रोमोसोम्स हैं जो कि यहाँ पर जो पहली सेल्स है उसमें डीएनए का रेप्लिकेशन नहीं हुआ होता है। इसके बाद में जैसे ही यहाँ पर जो प्रोफेज फर्स्ट में हमें जो डायग्राम दिखाया गया है उसमें जो क्रोमोसोम है उनमें इनमें डीएनए का रेप्लिकेशन हो चुका होता है और ये क्रोमोसोम इनमें क्रॉसिंग के ओवर की प्रक्रिया होगी, यानी जो इनके डीएनए का कुछ पार्ट है उसका दूसरे पार्ट से एक्सचेंज होता है, दूसरे क्रोमोसोम से इनका एक्सचेंज होता है।
मेटाफेज में मेटाफेज प्लेट पर आ जाते हैं और होमोलोगस क्रोमोसोम है वो सेपरेट होंगे एनाफेज में और इसके बाद में ये दूर दूर हो जाते हैं। मेटाफेज सेकंड में क्या होता है, जो क्रोमोसोम है वो क्रोमेटिड वाले स्थान से सेपरेट होंगे और इस प्रकार चार कोशिकाओं का निर्माण करते हैं। अब मियोसिस का महत्व क्या है? मियोसिस का जैसा कि आपको पता है कि मियोसिस जो अर्धसूत्री विभाजन है वो जनन कोशिकाओं में होता है, यानी जो स्पर्म और ओवा होते हैं, ओवम होता है, उन कोशिकाओं में उनका निर्माण जो हो रहा है वो मियोसिस प्रक्रिया के द्वारा ही होता है। तो क्या हो गया ये, meiosis is responsible for formation of gametes. जो युग्मक हैं उनके निर्माण बनाने में अर्धसूत्री विभाजन महत्वपूर्ण होता है। Meiosis is the mechanism by which conservation of specific chromosome number of each species. इससे क्या होता है, हर एक स्पीसीज के जो क्रोमोसोम का नंबर होता है उसको हम कंजर्व कर सकते हैं। किस तरह से, एक स्पर्म या हम कहें कि एक मेल गैमीट और एक फीमेल गैमीट, ये एन एन अवस्था किससे बनती है, अर्धसूत्री विभाजन से। जब ये आपस में मिलते हैं तो एक टू एन अवस्था आती है, यानी जाइगोट का निर्माण जब होता है तो टू एन सेल का निर्माण होता है। अब ये प्रक्रिया जनन कोशिकाओं में होती है और अनंत काल से चली आ रही है। अगर ये कोशिका इनमें Meiosis division नहीं होता तो जो गैमीट का निर्माण होता वो टू एन होता और फीमेल गैमीट का निर्माण होता वो भी टू एन होता, और जब ये आपस में मिलते तो फोर एन का निर्माण हो सकता, ये कभी पॉसिबल नहीं था। तो ये जो स्पेसिफिक क्रोमोसोम है उनके कंजर्वेशन में पर्टिकुलर स्पीसीज के में भी प्रोटेक्ट कर दी है। इसके अलावा इसमें आपने ध्यान दिया होगा क्रॉसिंग ओवर की जो प्रक्रिया हो रही है उसमें डीएनए का कुछ भाग एक्सचेंज होता है। So it also increase the genetic variability. जो जननिक जो आनुवंशिक जो भिन्नताएं होती हैं वो मियोसिस के परिणाम स्वरूप ही हो पाती है। In population of organism from one generation to next generation, एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में भी जो जननिक विभिन्नताएं आती हैं, आनुवंशिक विभिन्नताएं आती हैं, उसके पीछे भी मियोसिस ही रेस्पॉन्सिबल होता है। Variation are very important for the process of evolution. इसके अलावा जो वेरिएशन होता है, विभिन्नताएं जो होती है, उसका कारण भी मियोसिस होता है और यह उद्विकास के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। ये है यहाँ पर इन जितनी भी प्रक्रिया है जो मियोसिस प्रक्रिया मियोसिस में हो रहा है उसको ऑल ओवर यहाँ पर दिखाया गया है। आप इसको यहाँ समराइज फॉर्म में याद कर सकते हैं, नोट डाउन कर सकते हैं। Thank you.